तो भाई लोग कैसे हो आप सब, उम्मीद करता हूँ कि आप सब बढ़िया होंगे। तो आ गए एक और नई वीडियो के साथ में। और मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि भाई अगला वीडियो आने वाला है जिसमें ld player पर अपन key mapping करेंगे, बढ़िया से बढ़िया key mapping करेंगे। तो वो वाला वीडियो भाई आ चुका है और इस वीडियो में हम आपको बढ़िया से बढ़िया key mapping करके दिखाएंगे ld player के अंदर, और कुछ ऐसी सेटिंग भी बताएंगे जिनका यूज करना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी होगा, क्योंकि ld player के अंदर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो चलो यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग यहाँ पर आपका पिछली वीडियो में ld player install हो चुका था अपने पीसी के अंदर और उस पर फ्री फायर भी अपन ने इंस्टॉल कर लिया था। अब अपना का, बाकी का काम बचा था इस पर key mapping करना और कुछ सेटिंग करना। तो जैसे ही आपका ld player open होगा तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि भाई अपन को कलेक्शन पैक डाउनलोड नहीं करना है। जब तक कि अपना फ्री फायर अच्छे से ना खेलने लगे ld player के अंदर, तब तक आपको यहाँ पर कलेक्शन पैक डाउनलोड नहीं करना है। तो चलो अब अपन को करनी है key mapping. तो key mapping किस प्रकार से करनी है, सबसे पहले आपको जाना सेटिंग के अंदर और सेटिंग के अंदर आपको एक अच्छी सी कस्टम एचयूडी क्रिएट करनी पड़ेगी। अगर आपने पहले से कस्टम एचयूडी क्रिएट करके आपने ऑनलाइन अपलोड करके रखी है तो डाउनलोड बटन पर क्लिक करके आप वो वाली कस्टम एचयूडी डाउनलोड कर लो। अभी तक आपने क्रिएट करके अपलोड नहीं की थी तो चलो अपन स्टार्ट से एक कस्टम एचयूडी बनाते हैं और उसी पर अपन बढ़िया से बढ़िया key mapping करेंगे। तो इसके लिए आपको जाना है कंट्रोल्स पर और कस्टम एचयूडी पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप कस्टम एचयूडी पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर डिफ़ॉल्ट फ्री फायर की कस्टम एचयूडी रहेगी और उसी के साथ में ld player की भी डिफ़ॉल्ट यहाँ पर key mapping रहेगी। मतलब ए वाली key mapping जो आप अपनी ऑन स्क्रीन देख रहे हो, ए वाली है डिफ़ॉल्ट key mapping, पर यहाँ पर हम इसको हटा के बहुत ही बढ़िया key mapping करेंगे। तो उसके लिए अपन ना स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। तो सबसे पहले अपन को सेट करनी है यहाँ पर बढ़िया से बढ़िया कस्टम एचयूडी। तो चलो मैं यहाँ पर फटाफट से बढ़िया कस्टम एचयूडी यहाँ पर सेट कर देता हूँ। तो भाई लोग यहाँ पर आपको इतनी फटाफट से अच्छी सी फ्रेश कस्टम एचयूडी क्रिएट कर लेनी है जैसे कि मैंने करके रखी है। मैं यहाँ पर बता दूं कि आपको ये वाले ऑप्शन कुछ यहाँ पर परसेंटेज पर सेव करने हैं, जैसे कि दस परसेंट पंद्रह परसेंट। तो आप यहाँ पर देख ही लिया होगा कि मैंने किस पर सेट करके रखे हैं। तो आपको इसी प्रकार से छोटा छोटा कर देना है और आपको मेडिकेट और ग्लू बॉल की और यहाँ पर बैकपैक के ऑप्शन से नहीं बोलना है, सिर्फ इसका साइज ही छोटा करना है, बाकी आपको सेम ही रख देना है। यहाँ पर देख लो जो सेटिंग मैंने चेंज की है वो आप यहाँ पर फटाफट से एक स्क्रीनशॉट ले लो और उसके बाद अपन अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्क्रीनशॉट लेने के बाद अपन चलते हैं, अब आप अब इसको सेव कर दें। तो बस ये आपको यहाँ पर सेव के बटन पर क्लिक करके अपनी कस्टम एचयूडी सेव कर देनी है। उसके बाद फिर से ओपन कर लेनी है। अब अपन को इस वाली कस्टम एचयूडी पर key mapping करना है। तो चलो यहाँ पर ऑप्शन है, यहाँ पर आप ld player की यहाँ पर साइड बार में जाओगे तो यहाँ पर होगा key mapping का ऑप्शन, तो इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने बहुत बड़ी विंडो यहाँ पर ओपन हो जाएगी। तो पर इस साइड से key mapping start करते हैं।
तो यहाँ पर देख लो जो जॉयस्टिक का ऑप्शन है आपको इससे बिल्कुल भी नहीं बोलना है, क्योंकि यहाँ पर एरर आ जाएगा, क्योंकि ये वाले एमुलेटर ब्लू स्टैक्स की तरह बिल्कुल भी नहीं है। बस अपन को कुछ यहाँ पर सेटिंग वगैरह चेंज करनी है। यहाँ पर अपन ने जो है शिफ्ट का बटन आपको डिलीट कर देना है और यहाँ पर हम बात करें आपको यहाँ पर सी का ऑप्शन हो गया जो बैठने के लिए, और यहाँ पर जंप का ऑप्शन हो गया, इसको डिलीट कर देना है। और राइट क्लिक को आपको थोड़ा सा स्कोप के ऊपर यहाँ पर रख देना है, मतलब ये जो राइट क्लिक का ऑप्शन है इसको आपको स्किप स्कोप के ऊपर डायरेक्ट स्कोप के ऊपर रख देना है। और ध्यान रहे आपको जिस भी ऑप्शन की की मैपिंग करनी है सटीक उसी ऑप्शन के ऊपर आपकी की मैपिंग होनी चाहिए। अगर आप इधर उधर कर दोगे तो आपका की वर्क नहीं करेगा, बार बार जॉयस्टिक अटक जाएगा। तो यहाँ पर एक्स को भी डिलीट कर दो और यहाँ पर बात करें यहाँ पर टी को भी डिलीट कर दो और यहाँ पर बाकी जो सेटिंग है इनको रहने दो। यहाँ पर माउस व्हील को भी आप डिलीट कर दो, ये भी बढ़िया बेकार सेटिंग हो जाती है, मतलब इनको डिलीट कर दो। मतलब जो जो मैं सेटिंग चेंज करता जा रहा हूँ बस आपको उसको देखना है और इसके बाद में ऑप्शन आएंगे मैं बताऊंगा। आप ई को डिलीट कर दो, जेड को डिलीट कर दो और आप अपनी बाकी की सेटिंग सब एकदम से सेम हो चुकी है। मतलब इसी को अपन को इसको अब अपन को अच्छे से एडिट करना है। इस भी को भी आप यहाँ पर डिलीट कर दो। तो चलो अपन ना इधर से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर है कंट्रोल से अपन माउस को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर अपने ld player के अंदर कंट्रोल प्रेस करोगे तो आप आपका माउस लॉक और अनलॉक हो जाएगा, यानी कि जो कर्सर आपके सामने होगा वो हाइड और अनहाइड हो जाएगा। अगर आप कंट्रोल का यूज करना चाहो तो करो, वरना अगर आप इसको चेंज करोगे तो यहाँ पर देखो सेंसिटिविटी का ऑप्शन की ठीक ऊपर आपको क्लिक करके F1 दबा देना, क्योंकि मैं यहाँ पर F1 का ही अधिकतर यूज करता हूँ। तो आपको उस पर F1 के थ्रू आपको अपना माउस को अनलॉक और लॉक और अनलॉक करना है। तो चलो अपन फटाफट से की मैपिंग करते हैं। की मैपिंग में कुछ नहीं, रिवाइव के लिए अपन भी का यूज करते हैं। तो ऑप्शन उसी के ऊपर रखना चाहिए, मतलब जो ऑप्शन है उसी के डायरेक्ट ऊपर होना चाहिए। जंप के लिए अपन स्पेस का यूज करते हैं वो सेट कर दो, और फिर अपन बैठने के लिए सी का यूज करते हैं, और और दौड़ने के लिए यहाँ पर अपन शिफ्ट का यूज करते हैं, और यहाँ पर लेटने की लेटने के लिए अपन जेड का यूज करते हैं। और यहाँ पर जो अपना स्केट बोर्ड होता है पाने के लिए आप यहाँ पर एफ थ्री या एफ फोर यूज कर लो, मैं यहाँ पर एफ फोर यूज करता हूँ। और यहाँ पर जो स्किल वगैरह है आलोक वगैरह कोरोनो के लिए मैं क्यू का यूज करता हूँ। तो इस तरह से आप यहाँ पर रख लो। और वेक्टर के लिए डबल वेक्टर को यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए मैं यहाँ पर एफ टू का यूज करता हूँ और स्केट बोर्ड के लिए मैं यहाँ पर एफ थ्री का यूज करता हूँ। तो आप मेरी तरह सारी सेटिंग रख लो। और जो मैं ग्लू लगाता हूँ वो मैं ई से लगाता हूँ, तो आप इसको चेंज कर दो, बाकी आप सेम रहने दो। अपनी बढ़िया सेटिंग यहाँ पर इतनी सी सेटिंग थी। और यहाँ पर आर्मर रिपेयर रिपेयर करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कर दो डायरेक्ट इधर पे ही। तो इधर क्लिक करोगे तो नीचे आपको ड्रैग कर देना है। आर्मर रिपेयर करने के लिए आप इधर कहीं पर क्लिक करके यहाँ पर छः को प्रेस करके इस बटन को आप यहाँ पर लाकर आर्मर के ऊपर रख दो। तो ये वाली भी सेटिंग अपनी हो चुकी है। आलोक के लिए अपन क्यू का यूज करते हैं, तो यहाँ पर मैंने क्यू भी सेट कर दिया। बाकी अपनी सारी सेटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर हम बात करें कुछ सेटिंग की टिप्स एंड ट्रिक्स की। देखो भाई, जो जिस बटन का अपन यहाँ पर की मैपिंग कर रहे हैं सटीक उसी बटन के ऊपर अपनी की मैपिंग यहाँ पर कंप्लीट होनी चाहिए, वरना बाद में क्या होता है भाई ना अपना अटक जाता है। मतलब यहाँ पर सेंसिटिविटी अप डाउन तो होती है, पर यहाँ पर अपन को जॉयस्टिक का भी प्रॉब्लम देखने को मिलता रहता है। तो यहाँ पर देख लो ए वाली अपनी बढ़िया से बढ़िया के मैपिंग हो चुकी है, मतलब सिंपल सी के मैपिंग है। और आप भी यहाँ पर के मैपिंग करना सीख लो। ए वाले बटन से अपन सब रे को, तो इधर जो आप यहाँ पर जो ऑप्शन देख रहे हो इसी से अपन सारी के मैपिंग कर सकते हैं। अगर आपका जॉयस्टिक हो गया तो आप इधर से जॉयस्टिक ला सकते हो, अगर आपका जॉयस्टिक डिलीट हो गया तो यहाँ पर देखो प्लस का चिन्ह है, तो इधर से आप अपने अंदर यहाँ पर गेम के अंदर जॉयस्टिक को ला सकते हो। और यहाँ पर अगर आपका शूटर बटन हाइड हो गया तो आप इधर से शूटर बटन को भी मतलब फायर बटन को भी आप यहाँ पर से ला सकते हो। सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, आई का भी ऑप्शन मिल जाएगा भाई, यहाँ पर सारे ऑप्शन है। तो इस तरह से आप सारी के मैपिंग कर लोगे। के मैपिंग करने के बाद जैसी आपकी बढ़िया के मैपिंग हो जाए बस सेव बटन पर क्लिक कर दो। सेव बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये सारे ऑप्शन काम करने लगेंगे। बस आपको यहाँ पर सारी कस्टम एचयूडी की ट्रांसपेरेंसी जीरो कर देना है, यानी हाइड कर देना है। अगर आप चाहो तो अनहाइड भी कर सकते हो। और उसके बाद आपको कस्टम एचयूडी की सारी ट्रांसपेरेंसी जीरो कर देनी है, ज़्यादा किसी का ट्रांसपेरेंसी जीरो नहीं करना, बस बैठने का हो गया, चलने का, फिरने का हो गया, बस इनकी आपको ट्रांसपेरेंसी जीरो कर देनी। आपके अनुसार है, अगर आप करना चाहो तो करो, वरना ना करो। और यहाँ पर मैं कर ही देता हूँ, तो आप यहाँ पर कर सकते हो। तो बाकी यहाँ पर देख लो सारी सेटिंग अपनी कंप्लीट हो चुकी है। मतलब जिसकी भी आप के मैपिंग करना चाहो उसके ऊपर आप, आप बटन सेट कर दो और आपकी के मैपिंग होगी। अब बात करें सेंसिटिविटी की, तो सेंसिटिविटी आपको मेरी कॉपी कर लेनी, जैसे कि मैंने रखी है, बस यही वाली सेंसिटिविटी सबसे बढ़िया सेंसिटिविटी है। और यहाँ पर आप घटा और बढ़ा सकते हो। ये हो गई एक्स एक्स की सेटिंग और ये हो गई वाई की सेटिंग, तो आप इधर से घटा बढ़ा सकते हो। वाई की सेटिंग का मतलब होता है टॉप और बॉटम, और एक्स की सेंसिटिविटी का मतलब होता है लेफ्ट एंड राइट। तो इस तरह से आप सेंसिटिविटी मैनेज कर सकते हो। तो आपने यहाँ पर वीडियो देखा कि भाई कितना ईजी था यहाँ पर ld player पर के मैपिंग करना। अगर आपका कुछ यहाँ पर छूट गया हो, यानी कि आप कुछ कोई भी आपने मिस कर दिया ऑप्शन, तो भाई आप यहाँ पर कमेंट में बता सकते हो, मैं कमेंट में आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।